Hi friend, welcome to psych awareness YouTube channel. आज इस चैनल पे हमारी ये फर्स्ट वीडियो है। इस चैनल में मैं आपको बताऊंगा psychology से जुड़े सारे कॉन्सेप्ट, जिससे psychology में आपकी एक बेटर अंडरस्टैंडिंग बन पाए और उसे आप डेली लाइफ में अप्लाई कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज की हमारी फर्स्ट वीडियो। तो आज की हमारी फर्स्ट वीडियो है Allport की trait theory. तो देखते हैं Allport ने trait theory में क्या कहा। सबसे पहले बात करते हैं कि ट्रेट होता क्या है। जैसे किसी घर या हाउस का स्ट्रक्चर छोटी-छोटी ईंटों से बना होता है, ठीक वैसे ही किसी ह्यूमन का स्ट्रक्चर भी डिफरेंट टाइप्स के ट्रेट से बना होता है। जैसे if someone ask you describe a close friend personality, अगर कोई आपसे कहे कि आप अपने फ्रेंड की personality के बारे में बताएं तो आप क्या कहेंगे? यही कि मेरा दोस्त बहुत इंटेलिजेंट है, उसमें अच्छा सेल्फ कॉन्फिडेंट है, वो ट्रस्टवर्दी है या वो गुड डिसीजन मेकर है। ये सब क्वालिटी जो आपने बताई अपने दोस्त के बारे में, यही ट्रेट है। इन क्वालिटीज़ को ट्रेट कहने के लिए सबसे ज़रूरी बात यह है कि इन सब क्वालिटी में कंसिस्टेंसी हो और ये क्वालिटी स्टेबल हो। या मैं ये भी कह सकता हूँ कि कम से कम थोड़े टाइम के लिए उसमें रिलेटिवली परमानेंस की क्वालिटी हो। रिलेटिवली परमानेंस मतलब अगर कोई व्यक्ति एक महीने तक हर कंडीशन में ऑनेस्ट शो कर होता है, यानी वो सच बोलता है, लेकिन एक महीने के बाद वो सच नहीं बोलता है, तो क्या ये उसका ट्रेट होगा? नहीं, ये उसका ट्रेट नहीं होगा। ट्रेट के लिए बात यह है कि उसमें रिलेटिवली परमानेंस की क्वालिटी भी हो। कहते हैं ना, trait is a description of human behaviour, तो ह्यूमन बिहेवियर को ही डिस्क्राइब करता है। ठीक है, अब बात करते हैं इसके हिस्ट्री ऑफ personality trait में क्या क्या स्टडी हुई। सबसे पहले फ्रेंच जोसेफ ने, इन्हें फादर ऑफ फ्रेनोलॉजी भी कहा जाता है, इन्होंने ट्रेट की फर्स्ट टैक्सोनॉमी दी थी। Okay, second is Francis Galton. इनको लेके हमेशा ना एक क्वेश्चन रहता है एग्जाम में और सबसे बड़ा कन्फ्यूजन भी रहता है कि इन्होंने किस चीज़ की स्टडी करी। तो यहाँ ध्यान से सुनना, फ्रांसिस गाल्टन ने ह्यूमन एबिलिटीज़ की डेप्थ स्टडी करी थी, personality की नहीं। गाल्टन ने कुछ ऐसी मेथड्स बताई थी जिनके मीडियम से हम personality trait की स्टडी कर सकते हैं। फिर उन्नीस सौ उन्नीस छः के बीच एक फॉर्मल स्टडी शुरू हुई personality की, और नाइनटीन थर्टी सेवन में Allport ने अपनी फर्स्ट personality की डेफिनेशन दी और उसमें नाइनटीन सिक्सटी वन में चेंज करे और नाइनटीन सिक्सटी के करीब Allport, वर्नन और लिंडसले ने मिलकर एक स्केल बनाई जिसे स्टडी ऑफ वैल्यूज़ कहते हैं। इसमें स्प्रेंगर ने जो छः वैल्यूज़ बताई थी उनका मेजरमेंट किया जाता है।
अब बताते हैं types of trait. Allport ने अपनी थ्योरी में ट्रेट्स को दो टाइप में डिवाइड किया। First is common, second is personal. Common trait क्या होते हैं? Which are found on a lot of people in the culture, मतलब जो किसी कल्चर में बहुत सारे लोगों में पाए जाते हैं। इनसे हमें सोशल वैल्यूज़, सोशल मोराल्स की झलक मिलती है। इनका जो ओरिजिन है एक ख़ास तरह के बिहेवियर करने के सोशल प्रेशर से होता है। इसके बेसिस पर, यानी कॉमन ट्रेट के बेसिस पर, हम किसी समाज और संस्कृति के मैक्सिमम लोगों की तुलना आपस में कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड है personal trait, which are found in a particular person in the culture, जो किसी समाज या संस्कृति में किसी विशेष व्यक्ति में पाए जाते हैं। इसके बेसिस पर हम व्यक्तियों के बीच डिफरेंस नहीं कर पाते। जैसे एग्जांपल, कोई लड़का है नीरज, ठीक है, नीरज नीरज एक्टिव कम है बट पैसिव ज़्यादा है, तो ये नीरज का तो ये नीरज का अपना पर्सनल ट्रेट है। इसके बेसिस पर मैं नीरज को अन्य पर्सन के साथ डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता, ठीक है। अब जो पर्सनल ट्रेट है, Allport ने इसे तीन भागों में डिवाइड करा, कार्डिनल, सेंट्रल एंड सेकेंडरी। तो कार्डिनल क्या होता है? It is so widespread in a person that every behaviour is affected by it. मतलब कार्डिनल का कार्डिनल में क्या होता है, अगर ये ट्रेट किसी में है तो इसे छुपाया नहीं जा सकता। कार्डिनल ट्रेट को उस व्यक्ति का प्रत्येक व्यवहार इसी से प्रभावित होगा, लेकिन जिसमें ये ट्रेट होता है वो फेमस हो जाता है, और ये ट्रेट बहुत कम लोग में होता है। जैसे गांधी जी में किससे फेमस है? अहिंसा से। जैसे Mother Teresa is a strongly associated with goodness and charity, या Adolf Hitler is associated with evil, या Einstein is known for his genius, ठीक है। सेकेंड इज सेंट्रल ट्रेट, जो इतने कॉम्प्रिहेंसिव यानी व्यापक नहीं है बट इम्पोर्टेंट है। ये हर व्यक्ति में होते हैं सेंट्रल ट्रेट, ठीक है। इनकी संख्या हर व्यक्ति में पाँच से दस के बीच होती है। जब हम किसी के बारे में कुछ रिकमेंडेशन यानी अनुशंसा करते हैं तब हम इन्हीं ट्रेट का यूज़ करते हैं, सेंट्रल ट्रेट का, जैसे kindness, honest, friendliness etcetera. Third is secondary trait, जो ट्रेट कम ऑर्गेनाइज और कम रिलेवेंट होते हैं। ये personality स्ट्रक्चर के लिए कम इम्पोर्टेंट ही होते हैं, जैसे shyness, anxiety, hair style etcetera, जिनके बेसिस पर personality के बारे में कोई सही कंक्लूजन हमें नहीं मिल पाता। ओके, तो ये कितने हो गए टाइप, दो टाइप के ट्रेट्स हो गए, कॉमन एंड पर्सनल, और पर्सनल के तीन पार्ट हो गए हमारे, cardinal, central and secondary trait.
अब देखते हैं what is proprium. Proprium क्या होता है? ओके, तो ये है बेस ऑफ personality. प्रोप्रियम बताता है कि हमारी personality कैसे डेवलप हो रही है या हम कौन हैं। Proprium is a sense of self, खुद को पहचानने और जानने की जो प्रोसेस है वही प्रोप्रियम है। Allport ने हमें बताया था। प्रोप्रियम की सात स्टेजेस हैं, one two three four five six seven. तो देखते हैं इन स्टेजेस में क्या है। फर्स्ट स्टेज है सेंस ऑफ बॉडी। यहाँ बच्चा अपने अस्तित्व का पता लगता है। सेंस ऑफ, यहाँ पर बच्चे को अपने अस्तित्व का पता लगता है और वो, वो अपनी बॉडी को इन्वायरमेंट के अन्य वस्तु से अलग समझता है फर्स्ट स्टेज में, ठीक है। सेकंड स्टेज है सेल्फ आइडेंटिटी। यहाँ बच्चे फील करते हैं कि उनमें कई चेंजेस हो रहे हैं। थर्ड में है सेल्फ स्टीम। यहाँ बच्चे अपने अचीवमेंट पर गर्व करने लगते हैं। फिर है आपका सेल्फ एक्सटेंशन। यहाँ बच्चे उन ऑब्जेक्ट तथा उन लोगों को पहचानने लगते हैं जो उनके मतलब के होते हैं। फोर्थ में है सेल्फ इमेज। यहाँ बच्चे अपने बिहेवियर के बारे में एक रियल और एक आइडियल इमेज डेवलप कर लेते हैं। सिक्स में है रैशनल कॉपिंग। यहाँ बच्चे डेली लाइफ की प्रॉब्लम के सॉल्यूशन में लॉजिक का यूज़ करना सीख जाते हैं। और लास्ट में है अप्रोप्रिएट स्ट्राइविंग। ये जो है ये एडोलेसेंस में डेवलप होती है लास्ट वाली, और इनमें लॉन्ग रेंज प्लान गोल बनाना स्टार्ट बच्चे यहाँ पे कर देते हैं, ठीक है। ये थी seven stage of proprium. And फिर है functional autonomy. Allport ने functional autonomy का कॉन्सेप्ट भी दिया, इसे एक मोटिवेशनल कॉन्सेप्ट भी कहते हैं। functional autonomy के दो पार्ट हैं, वो देखेंगे भी आगे। पहले देखते हैं functional autonomy क्या है, ठीक है। एक देखो, एक नॉर्मल एंड मैच्योर एडल्ट के कुछ मोटिव उसके पास्ट एक्सपीरियंस से फंक्शनली रिलेटेड नहीं होते, जिनसे उन मोटिव की उत्पत्ति हुई हो, यानी ओरिजिन हुआ हो। जैसे इसे इसका एक एग्जांपल देता हूँ इजी functional autonomy के समझने का। जैसे किसी पेड़ का विकास या ग्रोथ उसके बीज के कारण शुरू में होती है, लेकिन जब पेड़ मैच्योर यानी बड़ा हो जाता है तो वो अपनी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए बीज पर डिपेंड नहीं होता। अब पेड़ बीज से फंक्शनली ऑटोनॉमी प्राप्त कर चुका है, ठीक है। तो ये है हमारी functional autonomy. इसके दो टाइप है। पहला है प्रिजर्वेटिव functional autonomy, इसे हिंदी में कहते हैं संतुलन कार्यात्मक स्वायत्तता। इसका मतलब है कि रिलेशनशिप, बिहेवियर या एडिक्शन हैबिट एटसेट्रा। जैसे बच्चों द्वारा एक बिहेवियर की रिपीटेशन या एडल्ट्स द्वारा डेली लाइफ के वर्क को रूटीन में करना या आदत हो जाना, ठीक है। फिर है प्रोप्रिएट, इसे हिंदी में कहते हैं उपयुक्त कार्यात्मक स्वायत्तता।
नॉर्मल एंड मैच्योर एडल्ट के मोटिवेशन को समझने में ये हेल्प करता है। इसका जो रिलेशन है वो personality के कोर से होता है, ठीक है। इस, इसमें सेल्फ इमेज को रिलेवेंट बनाना, लाइफ स्टाइल को अच्छा बनाना, उसमें ये मदद करता है, ठीक है। तो ये थी हमारी Allport की trait theory। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।